मूवी की स्टार्टिंग में हम एक कपल नोरा और एलन को देखते हैं, जो कि एक बंजर दिखने वाले गांव से गुजर रहे थे। तभी नोरा अचानक से इरिटेट हो जाती है, क्योंकि वह जानती थी कि वे लोग ड्राइव करते करते कहीं पर खो गए हैं। कुछ समय बाद वह एक होटल में रुकते हैं, क्योंकि नोरा टॉयलेट जाना चाहती थी। तभी नोरा बाथरूम की तलाश करने के लिए जाती है। तभी रास्ते में उसे एक वॉलेट मिलता है, उसके अंदर एक फोन और कुछ पैसे भी होते हैं, लेकिन वह उन्हें वापस रख देती है और अपना काम करने के लिए आगे की ओर बढ़ती है। और जैसे जैसे वे दूर जाते जा रहे थे, वैसे ही लोग ह्यूमन स्केलेटन के एरिया में आ गए थे। कार के अंदर नोरा एलन को कैल्साइट के बारे में बताती है। तभी एलन उसे कहता है कि मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। वह ज्यादा परेशान इसलिए होता है क्योंकि जल्द ही उनकी गाड़ी में गैस खत्म हो जाएगी। एलन जब तक गाड़ी चलाता रहता है जब तक उसे कोई मदद करने के लिए गाड़ी नहीं मिल जाती। तभी रास्ते में उसे एक बूढ़ी औरत मिलती है जिसकी गाड़ी खराब हो गई थी और वह उसे गाड़ी खींचने में मदद करने के लिए कहता है। तभी बातों बातों में महिला नोरा से बातें करने लगती है और वह कहती है कि तुमने अभी तक उससे शादी क्यों नहीं की है। इस बात से नोरा इरिटेट हो जाती है और वह बूढ़ी औरत से कहती है कि आप अपने काम से मतलब रखिए। तभी वह महिला यह सुनकर नाराज हो जाती है और वह कहते हैं कि तुम जैसे लोग बदतमीज होते हैं। तभी नोरा एलन से उसकी गाड़ी ठीक करने का कारण पूछती है और वह अपनी गाड़ी में वापस आकर बैठ जाती है। तभी वे अपनी गाड़ी लेकर दूर जाने लगते हैं और रास्ते में नोरा एलन से पूछती है कि वह उस महिला की मदद क्यों कर रहा था। तभी वह उससे कहता है कि वो एक अच्छा आदमी है, इसलिए वो उसकी मदद कर रहा था। तभी वो खाना खाने के लिए एक होटल में पहुंचते हैं। तभी एलन को पीछे से एक आदमी दिखता है जो कि उन्हें काफी देर से घूर रहा था। तभी नोरा इन सब बातों को नजरअंदाज कर देती है और जब वह लोग खाना खाकर जाने लगते हैं तो वह आदमी नोरा का हाथ पकड़ लेता है और वो उससे कहता है कि तुम लोग इस जगह पर सेफ नहीं हो। यह कहते ही नोरा चौंक जाती है और काफी डर भी जाती है। तभी वह एलन को लेकर वहाँ से चली जाती है। तभी एलन गाड़ी लेकर जाता है और वह कुछ देर चलने के बाद एक गैस स्टेशन पर पहुंचता है, जहां पर वह वहां के मैनेजर से पूछता है कि क्या इस एरिया में कोई होटल है। तभी मैनेजर उन्हें सड़क के ठीक नीचे एक कैबिन के बारे में बताता है। तभी वह लोग वापस से अपनी कार के अंदर चले जाते हैं और जैसे ही वह लोग वहां से निकलते हैं तभी मैनेजर उन्हें बुरे तरीके से देखने लगता है। तभी नोरा ने यह नोट किया कि वह इस जगह पर रहने के लिए इस जगह को पूरे तरीके से चेक करेगी। तभी वे लोग कैबिन में पहुंच जाते हैं और आसपास काफी काम को देखते हुए तभी जैसे ही वे लोग कैबिन के अंदर जाते हैं तो नोरा अचानक से परेशान हो जाती है और एलन से पूछती है कि देखो यहाँ पर कोई खाना खाकर गया है क्योंकि टेबल पर प्लेट्स रखी हुई है। तभी वह स्टेयर से ऊपर चढ़कर वहाँ से चले जाते हैं। तभी ऊपर जाकर उन्हें एक अजीब चेहरे वाला लैंडलॉर्ड दिखता है और वह उनसे माफी मांगता है कि उन्होंने उसकी आवाज नहीं सुनी और वह उनसे पूछता है कि आप लोग कहाँ से हैं। तभी लैंडलॉर्ड उन्हें कैबिन के अंदर लेकर जाता है। तभी वह उन्हें बताता है कि इस कमरे को बड़ी ही शिद्दत से साफ किया गया है क्योंकि यहाँ पर काफी लोग रहने आते हैं तो हमें उनका ख्याल अच्छे से रखना चाहिए और हमने यह जगह सैनिकों और चर्च वालों से ली हुई है। तभी लैंडलॉर्ड उन्हें बताता है कि 1989 से वह यहाँ पर नौकरी कर रहा है और इन होटलों को संभाल रहा है और उन्हें बताता है कि मिस एंडरसन नाम की एक महिला पिछले चार सालों से यहाँ की लैंडलॉर्ड थी और उनका निधन हो गया, तब से उन्होंने होटल मेरे नाम कर दिया है।
तभी नोरा लैंडलॉर्ड को कहती है कि हमें थोड़ी देर आराम करना है, आप थोड़ी देर बाहर चले जाइए। तभी लैंडलॉर्ड गुस्सा हो जाता है और वह गुस्से में दरवाजे को तेजी से बंद करके वहाँ से चला जाता है। तभी दोनों कपल्स आराम से बैठकर बातें करने लगते हैं और वह वहाँ पर बिस्तर पर खून के धब्बों को नहीं देख पाते क्योंकि वह बिस्तर ऊपर की ओर था। तभी रात को वह लोग सोने की तैयारी करते हैं और यह चीज नोटिस नहीं करते कि उनके नीचे कोई सोया हुआ है। तभी जब सुबह होती है तो भेड़ का एक मुकुट पहने एक आदमी बाहर निकलता है और वह उनके ऊपर गिर जाता है। तभी थोड़ी देर बाद नोरा एक पिंजरे में अपने आप को पाती है। तभी वह खुद को आजाद करने की कोशिश करती है, लेकिन कुछ संभव नहीं था। तभी उसे अचानक बकरी के मुकुट में एक आदमी दिखाई देता है और वह चुप करने के लिए उसे पिंजरे पर डंडी से वार करता है। तभी वह वहाँ से चला जाता है। नोरा ताला तोड़ने के लिए एक पत्थर का इस्तेमाल करती है। तभी एक गाय के मुकुट का आदमी वहाँ पर वापस आ जाता है और वह एक सिलेंडर के अंदर कुछ लिए हुए था और वह नोरा के ऊपर छिड़क देता है, जिसके कारण वह बेहोश हो जाती है। तभी वह एक खेत के झोपड़े के अंदर उठती है और अपने आप को बंधा हुआ पाती है। तभी एक खरगोश के मुकुट पहने हुए आदमी वहाँ पर आ जाता है और जबरदस्ती उसके पैरों के बीच में इंजेक्शन से कुछ डाल देता है। तभी हमें पता चलता है कि नोरा को प्रेग्नेंट किया जा रहा था और वह सीखने के सिवा और कोई काम नहीं कर सकते थे क्योंकि उसे उस समय काफी तेज दर्द हो रहा था। तभी एनिमल डॉक्टर वहाँ से बाहर चला जाता है और वो पूरे तरीके से टूट चुकी थी। तभी वो नकाब पहने हुए आदमी उसे ले जाने के लिए आते हैं और एक पिंजरे के अंदर गाय का मुकुट पहने हुए आदमी उसे लेकर जाता है। तभी वह आसपास देखती है कि काफी लोग एनिमल्स के मुकुट पहने हुए घूम रहे हैं। तभी गाय का मुकुट पहने हुए वह आदमी उसे दूसरे कमरे में फेंक देता है और वह वहाँ पर अकेली होती है और वहाँ की खिड़की खोल लेती है। तभी हमें पता चलता है कि इन्हें यहाँ पर बंदी बना कर रखा जाता है। तभी हम एलन को देखते हैं जो कि एक छोटे से पिंजरे में कैद था और यहाँ तक कि उसके मुंह को भी बुरे तरीके से बांधा गया था। तभी हम देखते हैं कि सब लोगों ने बुरे तरीके से हार मान रखी थी और सभी लोग मरने का इंतजार कर रहे थे। तभी तीन नकाब वाले आदमी अंदर आते हैं और एक बंधे हुए आदमी को वह पिंजरे से आजाद करते हैं और उसके सर पर हथौड़े से वार कर कर मार देते हैं और धीरे धीरे दूसरे बंदे के साथ भी ऐसा ही करते हैं। तभी एलन हैरान हो जाता है और वह चिल्लाने लगता है। तभी एक आदमी उसके पास आता है और उसके साथ बदतमीजी करने लगता है। तभी दूसरा आदमी उसे हथौड़े से मारता है। तभी एक आदमी सुअर का मुकुट पहने हुए आता है और उन्हें दूसरी जगह पर ले जाता है। तभी हम एक सुअर वाले मुकुट पहने हुए आदमी को शहर के अंदर जाते हुए देखते हैं जिसके पीछे एक बैग होता है। तभी वह एक कार को देखता है जो कि उसके पास आ रही थी और वह ड्राइवर की ओर देखकर उस बैग को ऑफिस के अंदर फेंक देता है। तभी वह एक ड्राइवर के पास जाता है और उसके डिग्गी के अंदर एक नए पिंजरे को लेकर जाकर उसकी मदद करता है। तभी सुअर के मुकुट में एक आदमी लैंडलॉर्ड से कुछ बात करता है। तभी उनके बीच कुछ डील चल रही होती है।
तभी वह लैंडलॉर्ड उसे बताता है कि हमारे पास अस्सी लोगों को खाना खिलाने का ऑर्डर है। तभी सुअर के मुकुट पहने हुए आदमी उसकी बातों बातों में हाँ भरने लगता है और गुस्से में आकर लैंडलॉर्ड रसोई के अंदर घुस जाता है और कहता है कि मुझे खाना ढाई घंटे में तैयार मिलना चाहिए। तभी कस्टमर के फोन आने लगते हैं और लैंडलॉर्ड सुअर के मुकुट पहने हुए आदमी से डेयरी प्रोडक्ट के लिए कहता है। तभी हम कई स्तनपान कराने वाली महिलाओं को पिंजरे के अंदर देखते हैं। तभी एक आदमी उस महिला के पास आता है और गंदी गंदी बातें करने लगता है। तभी वह महिला गुस्से में आ जाती है और वह उसे वहाँ से भगा देती है और उनसे कहती है कि तुम बदमाश लोग हो, तुम्हें भगवान भी माफ नहीं करेगा। तभी लैंडलॉर्ड के पास एक कस्टमर का फोन आता है और वह उसे कहता है कि आपके खाने में दांत मिला था, जिसके कारण उन्हें पेमेंट वापस चाहिए। और तभी लैंडलॉर्ड उनकी बातों से सहमत हो जाता है और उन्हें वापस पेमेंट देने के लिए कहता है और वह गुस्से में आकर कॉल रख देता है। तभी बाहर से एक आदमी सुअर के मुकुट वाले इंसान को बाहर बुलाता है और लैंडलॉर्ड भी उसके साथ चला जाता है और वे देखते हैं कि उनमें से एक महिला मर चुकी है। वे देखते हैं कि महिला की छाती में एक लकड़ी का टुकड़ा घोंपा गया है, जिसके कारण उसके स्तन बुरे तरीके से कट गए हैं। तभी जमींदार उस आदमी को जल्दी से खोजने का आदेश अपने आदमियों को देता है। तभी नोरा अपने बगल में ही एक सेल के अंदर एक लड़की से मिलती है और वह कहती है कि सभी लड़कियों के साथ जानवरों की तरह व्यवहार किया जाता है और वह उसे यह भी बताती है कि उसे इस हद तक प्रेग्नेंट कर दिया गया था कि वह प्रेग्नेंट नहीं हो सकती थी और वह उस जगह पर बुरी तरीके से जख्मी हो चुकी है और अब उसके पास मरने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचा है। तभी वह अचानक एक और महिला की चीख सुनती है और वह दूसरी शेल के अंदर बैठकर रो रही थी। तभी हमें पता चलता है कि उस महिला को दो सप्ताह पहले ही बंदी बनाकर रखा गया था, जिसका नाम एस्ली होता है और वह उसे यह भरोसा दिलाती है कि वे दोनों साथ भाग जाएंगे। तभी लैंडलॉर्ड को एंड्रयू मिल जाता है और वह उसे एक लड़की के साथ छेड़खानी करते हुए देखता है और वह उसे पकड़कर ले आता है और सजा के तौर पर उसे किसानों की मदद करने के लिए कहता है। तभी वह खाने से भरी बाल्टी को गलती से गिरा देता है और अपनी गलती से बचने के लिए वह दौड़ता है। तभी सुअर के मुखौटे वाला आदमी उसे ढूंढने लगता है और वह उसे ग्रीन हाउस के बाहर भागते हुए देखता है। तभी वो लैंडलॉर्ड की रसोई में जाता है और उसे कुछ सामान दे देता है और उसके अच्छे विचारों के लिए लैंडलॉर्ड उसका धन्यवाद करता है। तभी लैंडलॉर्ड एंड्रयू की देखभाल करने का फैसला करता है और लैंडलॉर्ड अपने आदमियों से कहता है कि जो महिला दूध नहीं दे सकती उसे वहां से भगा दो। तभी नोरा एक आदमी को मरते हुए देखती है और वह अपने शेल के अंदर डर जाती है। तभी वह फर्श पर नीचे गिर जाती है और बुरे तरीके से घबरा जाती है और उन लोगों के जाने के बाद वह अपने आप को शांत करती है। तभी अचानक से कोई दरवाजा खटखटाता है तो यह सुनकर नोरा डर जाती है, लेकिन वो देखती है कि बाहर तो एलन है। यह देखकर नोरा काफी खुश हो जाती है। तभी दोनों मिलकर मुखौटे वाले आदमी से बचते हुए वहां से भागने की कोशिश कर रहे थे और उनकी आवाज करने से बाहर एक आदमी उन्हें देख लेता है। तभी जैसे तैसे करके वे ट्रक के पीछे छुप जाते हैं और वह आदमी भी उनके पीछे पीछे आने लगता है, लेकिन तभी वह आदमी आवाज सुनता है और वह उसे देखने के लिए जाता है। यह मौका देखकर एलन और नोरा भागना जारी रखते हैं और बाहर जाकर एक चर्च देखते हैं। तभी ये लोग चर्च के अंदर चले जाते हैं और अंदर जाकर इनोरा एक नुकीली चीज उठा लेती है और एलन सामने देखता है कि जीसस क्राइस्ट की फोटो लगी हुई है और वह भी एनिमल्स के मुकुट पहने हुए हैं। यह देखकर वह काफी शौक हो जाता है। तभी बाहर एक गाय के नकाब वाले आदमी को वह देखते हैं और वे लोग छुप जाते हैं और वह मुकुट वाला आदमी अंदर जाकर प्रे करने लगता है। तभी वे लोग भागने का मौका देखते हैं, लेकिन अचानक से गाय के मुकुट वाला आदमी पीछे की ओर मुड़ जाता है और वह उन्हें भागते हुए देख लेता है। तभी वह चर्च की घंटी बजा देता है, जिसके कारण सभी लोग अलर्ट हो जाते हैं। तभी वह कपल्स पूरे तरीके से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन भागते भागते एलन भालू के जाल में फंस जाता है और वहीं पर जख्मी हो जाता है। यह सब देखते हुए नोरा उसे वहीं पर छोड़ने का फैसला करती है और तभी वह देखती है कि वह लोग उसके पास आ जाते हैं और एक बड़ा सा पत्थर उठाकर एलन के मुंह पर मार देते हैं, जिसके कारण उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। और यह भयानक सीन देखकर वह रोते रोते वहां से अंदर भाग जाती है और अपने पिंजरे में जाकर बैठ जाती है, जहां पर बगल में ही वह एक आदमी से पूछती है कि यहाँ से भागने का तरीका क्या है और वह आदमी उसे बताता है कि यहाँ पास में ही एक बस है जो कि हर रोज शहर की ओर जाती है और उस बस की चाबी वहीं पर रखी होती है, जिसके कारण तुम वहाँ पर बैठकर शहर जा सकती हो। यह सुनकर वह भागने की कोशिश करती है। तभी पीछे से लैंडलॉर्ड और दूसरा मुकुट पहने हुए आदमी उसे देख लेता है और वे दोनों मुस्कुराने लगते हैं। तभी वह वहाँ पर जाती है और वहाँ पर चाबी रखी होती है। तभी वह एक पेट्रोल स्टेशन के सामने होती है, जहाँ पर उसे एक नकाब वाला आदमी कार ले जाते हुए दिखता है और वह कार का पीछा करने लगती है और पार्किंग में रुक जाती है और वह उस आदमी को मार डालती है। तभी उसे और लोग वहाँ पर दिखाई देते हैं और अचानक से कार के अंदर बैठ जाती है। तभी वह काफी देर तक कार स्टार्ट करने का ट्राई करती है। इसके बाद कार स्टार्ट हो जाती है और वह खुश होकर कार को चलाने लगती है। तभी अचानक से उस कार का इंजन खराब हो जाता है और उसे वहीं पर उस कार को छोड़कर भागना पड़ता है। तभी हम देखते हैं कि नकाब पहनने वाले लोग उसका पीछा नहीं छोड़ रहे थे, वह बुरे तरीके से उसका पीछा कर रहे थे। तभी नोरा अचानक से बेसमेंट के अंदर भाग जाती है, जहां पर उसे एक खिड़की दिखाई देती है। तभी वह उसमें भागने की कोशिश करती है और वे लोग पाइप से उस तक पहुंचने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन जब वह बाहर निकलने की कोशिश करती है तो उस आदमी का एक पैर पकड़ लेती है, लेकिन तभी वह चर्च से चुराए हुए नुकीले हथियार को उसके ऊपर वार करके वहां से भाग जाती है। तभी बाहर आकर वह उस बस को देखती है जिसके बारे में वह आदमी बता रहा था और वह स्टेबल के काफी करीब होती है। तभी वह एस्ले को भी अपने साथ ले जाने का सोचती है, लेकिन वह लड़की उसके साथ जाने से डरती है। तभी जैसे ही वे लोग बस में चढ़ते हैं तो उसे पता चलता है कि उसके पास चाबी नहीं है। तभी वह भागकर एक घर की ओर जाते हैं जहां पर उसे चाबी मिल जाती है। तभी वे तुरंत बस की ओर दौड़ते हैं और वह इंजन शुरू कर देते हैं। तभी दूसरी लड़की को चुप बैठे देखकर वह देखती है कि सभी नकाब वाले लोग पीछे की सीटों पर बैठे होते हैं और उन्हें बुरे तरीके से घूर रहे हैं और जल्द ही मुकुट लगाने वाले लोग खाने की टेबल के चारों ओर बैठ जाते हैं और दो महिलाएं मिलकर उनको एप्पल खिला रही होती हैं। इसी के साथ यह मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।